करना सबसे अच्छा शहर है, बहुत ही अच्छी सिटी है। और यहाँ पे ये देखो फुहारों का भी बहुत मतलब इतना ज़बरदस्त नज़ारा बनाया हुआ है, बहुत ही अच्छा लगता है। और अब धीरे धीरे जैसे आपको मैं आगे लेके जा रही हूँ और भोले पार्वती की पूरी मूर्ति जो है मैं आपको दिखाती हूँ। चलिए। विशाखापट्टनम में ऐसे बहुत सारे प्लेस हैं और यहाँ पर मंदिर तो इतने ज़्यादा हैं और यहाँ पर मंदिर की जो डिज़ाइनिंग बनाई जाती है ना वो सच में बहुत अच्छी बनाई जाती है। ये देखो सामने आपको भोले पार्वती की पूरी बड़ी मूर्ति दिख गई होगी, कितने प्यारे लग रहे हैं दोनों। और सच में बहुत ही अच्छा नज़ारा होता है यहाँ आके, बहुत दिल को सुकून मिलता है और मन शांत हो जाता है। एक ऐसी जगह है, बिल्कुल खुला वातावरण है, चारों तरफ हरियाली है, खूब ठंडी ठंडी हवा लगती है। और ये नहीं है कि छोटा पार्क है, नहीं, बहुत बड़ा पार्क है, आप कहीं भी आराम से बैठ के इंजॉय कर सकते हो। और एक तरीके से धार्मिक स्थल है तो अपने आप में बहुत ही सुकून और शांति का प्लेस है। और अब इसी पर मैं आपको दिखाने चलती हूँ समुंदर का एक पॉइंट, जहाँ से समुंदर जो है वो पूरा दिखता है और बहुत ही अच्छा नज़ारा है वो भी। तो ये पहले एक बारी पूरा कैलाशगिरी का जो लुक है वो देख लो, पूरे दर्शन कर लो। इसके बाद चलते हैं आपको जो समुंदर का सबसे ज़बरदस्त नज़ारा है वो दिखाने। आपको दिख भी रहा होगा थोड़ा सा कि कितना प्यारा लग रहा है समुंदर का ये सारा नज़ारा और ठंडी ठंडी हवा लग रही है। और उधर से जो आपको ग्रीन ग्रीन कलर का बीच में हैट दिख रही है तो ये पूरा कैलाशगिरी है। जितना भी आपको ये दिख रहा है तो ये सारा जो रास्ता है, ये पूरा पॉइंट जो है वो कैलाशगिरी का है। और यहाँ पर बहुत से लोग घूमने आते हैं और बहुत सच में प्लेस भी बहुत ही अच्छा है। तो अभी देखो ये है समुंदर का एरिया, कितना अच्छा नज़ारा आपको यहाँ पर दिख रहा है, बहुत ही अच्छा लगता है। इतनी अच्छी सुकून वाली जगह है, शांति वाली जगह है और यहाँ पर लोगों का नेचर भी बहुत अच्छा है। ये देखो यहाँ जो पटड़ी दिखाई हुई है तो ट्रेन में जो पैसेंजर्स बैठते हैं, जो भी घूमने आते हैं, तो वो उनको पूरे कैलाशगिरी के इसी तरीके से ट्रेन में बिठाकर घुमाती है, पूरे कैलाशगिरी का चक्कर लगवाती है, पूरी कैलाशगिरी को ट्रेन में बिठाकर दिखाती है। तो ये देखो समुंदर बहुत ही शांति भरा माहौल है। समुंदर की लहरों की आवाज़ बहुत शोर करती है, लेकिन मन को क्या है बहुत सुकून देती है, सच में बहुत अच्छा लगता है। और हरियाली तो हद से ज़्यादा है, जो मीन्स अपने आप एक मन सुकून पहुंचता है कि हाँ इतनी ज़्यादा हरियाली है, बहुत पेड़ पौधे और ऊपर से समुद्र का जो पानी है मीन्स बहुत अच्छा लगता है। तो वापस आते हैं, ये देखो भोले पार्वती के फिर से आपको एक बार दर्शन करा देते हैं। जो लग रहा है ऊपर बादल भी कितने अच्छे आए हुए हैं, बहुत ही बादल छाए हुए हैं। तो पार्वत भोले पार्वती की ये जो मूर्ति है बहुत अच्छी लगती है और बहुत मन को सुकून मिलता है इस स्थान पर आके सच में। और आप देख रहे होगे कितने पेड़ पौधे हैं, आप यहाँ पर फ़ोटोशूट भी करवा सकते हो, हॉर्स राइडिंग भी कर सकते हो, हर चीज़ की फैसिलिटी है यहाँ पे। आपको मीन्स बच्चों को भी झूला झुलाने हैं तो वो भी कर सकते हो। तो अब हम निकल रहे हैं वापस, एग्ज़िट कर रहे हैं। तो एग्ज़िट करने के बाद सामने आपको दिख रहा होगा, लिखा हुआ है thank you, और सामने जैसे आपको हॉर्स दिख रहे हैं तो आप हॉर्स राइडिंग कर सकते हो और अपना किसी भी कप वगैरह पे अपना जो फ़ोटो है वो लगवा सकते हो। तो ये बाहर आ गया। अब देखो एक बार पहले आपको मैं ट्रेन दिखा देती हूँ। तो ये ट्रेन है, यहाँ पे सभी पैसेंजर्स जो हैं वो उतर रहे हैं, जो भी घूमने आए हुए हैं, टूरिस्ट हैं जो, वो उतर रहे हैं, चढ़ रहे हैं। तो ये ट्रेन जो है पूरी कैलाशगिरी का आपको घुमा के और वहाँ पर दिखाती है कि किस जगह पे क्या है, पूरी इसमें अंदर बैठ के और आप कैलाशगिरी पूरा घूम सकते हो। इसका चार्ज ज़्यादा नहीं होता, वही फिफ्टी या हंड्रेड रुपीज़ समथिंग कुछ होता है। एसी और नॉन एसी दोनों अवेलेबल होती हैं। और इसी तरीके से अब हम चलते हैं बाहर की तरफ। तो इसी तरीके से वीडियो में आपको जो है कैलाशगिरी दिखा दिया, विशाखापट्टनम के और भी प्लेस दिखाए जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आप पूरे विशाखापट्टनम में बहुत ही अच्छे से घर बैठे घूम सके, नज़ारा देख सके।